जय हिंद everyone, welcome to Royals Education. Royals Education पे सबका स्वागत है। Do confirm that I am visible and audible to all of you. Please confirm करें मेरी आवाज़ अभी आप लोगों तक सुनाई पड़ रही है, आप लोग मुझे देख पा रहे हैं, राइट? तो आज हम Montagu-Chelmsford Reforms के बारे में लिखेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से, सारे प्रोविजंस को कल हमने समझा था, राइट? सो जय हिंद अंसी, जय हिंद प्रेम, जय हिंद कांति सिंह, सबका स्वागत है, ठीक है, okay, very good.
Is an MBA the only way to crack a marketing job? The
तो अगर आपको सुनाई दे रहा है तो फिर चलिए शुरू करते हैं। Montagu-Chelmsford Reform, Montagu-Chelmsford Reform के बारे में कल बहुत ही अच्छे तरीके से आपने पढ़ा था। ये सारे बैकग्राउंड्स हमने लिखे थे। एक्चुअल में ये सभी बैकग्राउंड मैंने बहुत ही विस्तृत तरीके से आपको समझाने की कोशिश की थी। देख लो, 1905 में बंगाल का विभाजन, कर्जन के प्रति लोगों का गुस्सा, 1906 में मुस्लिम लीग का बनना। मुस्लिम लीग जो थी वो एक्चुअल में अंग्रेजों से एफिनिटी रखती थी। क्यों? क्योंकि बंगाल का जो विभाजन हुआ था, बंगाल का जो विभाजन हुआ था उसके फेवर में थे ईस्टर्न बंगाल के, ईस्टर्न बंगाल के जो मुस्लिम थे वो उसके फेवर में थे। 1907 में कांग्रेस की स्प्लिट हो गई थी। कांग्रेस की स्प्लिट के बारे में मैंने बताया था, सूरत स्प्लिट, सूरत स्प्लिट में सूरत के अधिवेशन में कांग्रेस टूट गई थी, नरम दल और गरम दल बन गया था। 1905 से लेके 1908 तक स्वदेशी एंड बाइकॉट मूवमेंट हुए थे, स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन हुए थे। वैसे ही 1909 में इन सारी चीजों को खुश करने के लिए, राइट भाई, पार्टीशन ऑफ बंगाल, बंगाल रॉन्ग कह सकते हैं, मुस्लिम लीग का, हाँ, मुस्लिम लीग तो फेवर में है, कांग्रेस में स्प्लिट हो चुकी है, राइट, कांग्रेस में स्प्लिट हो चुकी है और अब हमें, अ, कैरेट एंड स्टिक इस्तेमाल करना है। कैरेट नरम दल वालों को देना है, स्टिक गरम दल वालों को देना है। 1905 से लेकर 1908 तक स्वदेशी एंड बायकॉट मूवमेंट चले हैं, जिसमें स्पेशली जो एक्सट्रीमिस्ट कांग्रेस वाले थे उनका खूब बोलबाला था, राइट। उग्र राष्ट्रवाद हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्लियर है। तो स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन में खूब ज्यादा जो हमारे गरम दल के नेताओं ने खूब जगहों पे, पूरे भारत में कई कई जगहों पे इन्होंने अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध प्रदर्शन किए, ठीक है। फिर अब आप देखो इसी को लेकर के मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आया था। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स, मॉर्ले कौन है? पापा, पापा मतलब सचिव, secretary of state, secretary of state for India, कहां पे? इंग्लैंड में। मिंटो कौन? यहां पे viceroy. मॉर्ले मिंटो सुधार हुए। मॉर्ले मिंटो सुधार होने के बाद से भाई सारी चीजें उसमें खूब ज्यादा सीटें बढ़ाई गई। Central and provincial legislative council में भारतीयों को खुश करने के लिए केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषद में इलेक्टेड मेंबर्स की संख्या बढ़ाई गई।
उसके बाद से अब हम बढ़ रहे हैं किसकी तरफ? Montagu-Chelmsford की तरफ, जो 1919 में हुआ है। उससे पहले क्या-क्या चीजें हुई हैं, उससे पहले देखो क्या-क्या चीजें हुई हैं। सीधी सी बात है कि 1911, अक्षय जय हिंद, अंशी जय हिंद, बस मैं फटाफट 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 आपको बताते जाता हूं, उसके बाद लिखने वाला काम शुरू करेंगे। हाँ, 1911 क्या हुआ? Annulment of partition of Bengal, Bengal का विभाजन रद्द हो गया, बंगाल का विभाजन रद्द हो गया, मुस्लिम गुस्सा हो गए, मुस्लिम क्रुद्ध हो गए। 1911 से 1912 तुर्को इटालियन वॉर, मुस्लिमों को लगा कि भाई जो उनका धर्म का खलीफा है जो तुर्की में बैठता है वो उसके अगेंस्ट में अंग्रेज जो वहां पे क्रिश्चियन है वो उसकी मदद कर रहे हैं, तो इसलिए मुस्लिम एंग्री हैं। 1912-13 में बल्कान वॉर हुआ, बल्कान वॉर में भी उनको यही लगा कि तुर्की भाई डाउन जा रहा है और ये क्रिश्चियन जो है सभी एक साथ मिले हुए हैं, मुस्लिम एंग्री हैं। होम रूल मूवमेंट हुआ, होम रूल मूवमेंट 1915 से लेकर के 1916 के बीच में हुआ, जहां पे कांग्रेस वालों ने स्वदेशी शासन की मांग की, स्वदेशी शासन की मांग की, ठीक है, स्वदेशी की मांग की, राइट, होम रूल आंदोलन। 1914 से लेकर के 1918 वर्ल्ड वॉर वन हुआ, प्रथम विश्व युद्ध हुआ, जिसमें यही मोटो था कि लोगों को इंडिपेंडेंस मिलनी चाहिए। तो यहां से जो कांग्रेस के नेता भी यही बात सोच रहे थे कि भाई जब हम युद्ध में मदद इनकी इसलिए कर रहे हैं कि ये इंडिपेंडेंस के, इंडिपेंडेंस के प्रणेता लीडर बन के खड़े हैं अंग्रेज, तो हो सकता है हमको भी इंडिपेंडेंट दे दें। तो वो हालांकि इंडिपेंडेंट तो नहीं देंगे, लेकिन थोड़ा सा, थोड़ा सा पावर जो है इनको देने वाले हैं। 1916 कांग्रेस यूनिफाइड हो गया, कांग्रेस फिर से यूनिफाइड हो गया, नरम दल एवं गरम दल मिट गए, Lucknow pact, right, Lucknow pact, ये सारी चीजें चल रही थी। और अब की बार इस सारी प्रॉब्लम्स की वजह से धीरे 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 हमारी ब्रिटिश गवर्नमेंट चाह रही है कि लोगों को फिर से फेवर में ले आए, लोगों को फिर से फेवर में ले आए। इधर कांग्रेस भी गुस्सा थी। कांग्रेस क्यों गुस्सा थी? क्योंकि उनको लगता था कि जो आपने प्रोविंसेस में या सेंट्रल असेंबली में, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में या फिर प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो कॉम्युनल, कॉम्युनल आपने सीटें बांटी है ना, इलेक्टोरेट्स, कॉम्युनल इलेक्टोरेट बनाए हैं, उसमें मुस्लिमों को ज्यादा सीटें हैं। कांग्रेस भी गुस्सा है भाई, राइट। ये सारी गुस्से को कम करने के लिए अंग्रेजों ने लाया क्या? Montagu-Chelmsford, Montagu-Chelmsford, Montagu-Chelmsford reforms. Clear है? शुरू करें लिखना। ओके, शुरू करते हैं लिखना। और जब भी मुझे लगेगा मैं पीछे पीछे एक बार आऊंगा, नहीं तो फिर से वही बताएंगे, फिर से वही बात होगी। तो लिखना ही शुरू करते हैं फटाफट फटाफट फटाफट। चलो, तो अब ये पेज नंबर वन, ठीक है, फटाफट लिखेंगे, जहां पे डाउट होगा तुरंत वहीं पूछना है, ठीक है। अंशी, अभी आपका डाउट क्लियर मैं करूंगा, जो आप कल पूछ रही थी कि सर जो सेंटर में, मैंने कल आपको बताया था, सब लोगों को बताया था कि भाई सेंटर में तीन अभी काउंसिल है, एक तो भाई viceroy की एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, और इधर लेजिस्लेटिव काउंसिल दो हिस्सों में हो गई है, एक काउंसिल ऑफ स्टेट बन गया है और दूसरा सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली या लेजिस्लेटिव असेंबली बन गई है। कहां पे? सेंटर में। तो आपने पूछा था, अंशी ने पूछा कि सर कितने मेंबर हैं, सात हैं क्या? तो आप जान लो कि इसमें Montagu-Chelmsford में यह बात कही गई थी कि कम से कम आठ होंगे, आठ, आठ में तीन भारतीय थे, ठीक है। डाउट क्लियर कल का? ओके। और, और कौन पूछा था? कश्यप, कश्यप आपने पूछा था four representatives of India, India community. Actually India, यहां पे इंडियन कॉमर्स कम्युनिटी है, ये इंडियन कॉमर्स कम्युनिटी है। You are there in the class, ठीक है। तो यहां पे लिखो कि भारतीय व्यापार समुदाय, इंडियन कॉमर्स कम्युनिटी है, ठीक है। ओके, क्या आ, सिक्स थे या आठ थे? मैं क्या बोला, सिक्स कहां बोला, मैं तो आठ बोला ना बाबू। नहीं, आठ होने थे, आठ होने थे। अब क्लियर है? चलो कोई बात नहीं, बीच में हम जहां पे लिखाएंगे, यहां पे हो सकता है कि देखो कहीं पे कहीं पे मेंबर कहीं ज्यादा लिखे हैं, कहीं कम लिखेंगे। हाँ, कम से कम इंडियन तीन होने थे, राइट। और वहां पे सिक्स तो होना ही नहीं है, कम से कम आठ और ज्यादा से ज्यादा बारह। वेरी गुड कांति सिंह। चलिए फटाफट हम लिखना शुरू करते हैं, ठीक है। Government of India Act 1919 या फिर Montagu-Chelmsford लिखो। गवर्नमेंट ऑफ, इसको थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूं, राइट, और थोड़ा सा हल्का सा छोटा, यहां पे ये रहा बैकग्राउंड, ज्यादा छोटा हो गया। चलिए तो हम लिखते हैं Government of India Act Government of India Act 1919, और वही आप फिर से Montagu-Chelmsford, ठीक है। इधर लिखिए भारत सरकार अधिनियम, एक मिनट कहां पे सट रहा है भाई, भारत सरकार अधिनियम 1919, ठीक है, 1919। और अभी हम क्या पढ़, सबसे पहले जब हम ऐसा लिखते हैं तो क्या लिखते हैं भैया? सबसे पहले जब भी हम ऐसा लिखते हैं तो हम लिखते हैं बैकग्राउंड, यानी यहां पे हम लिख रहे हैं बैकग्राउंड ऑफ, बैकग्राउंड, सॉरी इसको फिर से लिखिए, background of, background of Government of India Act 1919, ठीक है, सीधी सी बात है भैया। और इधर भारत सरकार अधिनियम 1919 का की पृष्ठभूमि, की पृष्ठभूमि, ठीक है। चलिए लाइन खींचना है। चलिए अब यहां पे सीधी सी बात है कि पृष्ठभूमि क्या-क्या आप लिख सकते हैं। यहां से कुछ उठाना चाहते हैं, यहां से कुछ आप उठाना चाहते हैं। Annulment of partition of Bengal, ठीक है, पहली यहां से उठाओ, the partition of Bengal was annulled, या फिर यहां पे लिखो Muslim, Muslims in India, India were not happy with the British because of following reasons. ठीक है, फॉलोइंग रीजंस, अब फॉलोइंग क्या है मैं अभी लिखूंगा। यहां पे देखो कि भारत के मुस्लिम ब्रिटिश सरकार से, ब्रिटिश सरकार से निम्नलिखित कारणों निम्नलिखित कारणों, ठीक है, की वजह से गुस्सा लिख दो, रोष दे दो, गुस्सा थे। What are the reasons? Reasons 1, reason 2, reason 3, reason, ठीक है। तो पहला इधर रीजन लिखिए, हाँ पहला लिखिए रीजन एन्यूलमेंट ऑफ पार्टीशन। जहाँ डाउट होगा तुरंत पूछना है, मन में कुछ भी नहीं रुकना है, ठीक है। Annulment of partition of Bengal, ठीक है, एक। दूसरा मैंने क्या बताया था आपको यहां पे, 1911-12 तुर्को इटालियन वॉर, ठीक है, तो यहां पे लिखो तुर्क इटालियन वॉर, ठीक है, Turk Italian war of 1911 and 12। तीसरा क्या है भैया, फटाफट, तीसरा क्या है, Balkan war, Balkan war, war of 1912 and 1912 oblique 13, 1912 and 13. Only one class is there, nobody in the class <laughs> at the last, right, will say कि सर हमको मतलब, अ, जो है हम कितने स्लाइड हैं, कितने स्लाइड हैं, कितने स्लाइड हैं, एक ही क्लास है, जितने स्लाइड हैं। अब 5 दिन तो पढ़ेंगे नहीं हम, तो अगर भूख लगी हो, सोने का मन हो, तबीयत खराब हो रही हो, किसी को भी कोई भी दिक्कत हो रही है, so just stop and exit, धीरे से चले जाना, क्योंकि खत्म तो होगा ही होगा आज। क्लियर है? चलो, तो annulment of partition of Bengal मतलब कि बंगाल के विभाजन का रद्द होना। हाँ ठीक है, बंगाल के विभाजन में रद्द होना, विभाजन का रद्द होना।
इसलिए मैं कोशिश करूंगा फास्ट, क्योंकि आप लोगों को आइडिया दे चुका हूं मैं इसका। Turk Italian war of 1911-12, तो यहां पे लिखो, हाँ तुर्क, और इसके लिए आप लोग परेशान ना हो, अगर एक भी आदमी बैठा रहेगा या सब चले जाएंगे तब भी मैं ऐसे ही बोलते रहूंगा, लिखते रहूंगा। तुर्क इटालियन वॉर, इसको लिखो 1911-12 का, 1911-12 का तुर्क इटली युद्ध। इसके बारे में मैं आप सबको बता चुका हूं कल, कल आपको एग्जाम्पल भी दिया था कि कैसे इजराइल एंड फिलिस्तीन में हो रहा है। उधर, अ, फिलिस्तीन के प्रॉब्लम के लिए चलो ठीक है, दैट्स वेरी गुड कि भाई कोई अगर, अ, कमजोर है तो वो भी तो नहीं मान रहा है, वो भी तो रॉकेट छोड़ रहा है, वो भी तो रॉकेट छोड़ रहा है, राइट। तो कोई कमजोर है तो उसको सपोर्ट करो, उसको सपोर्ट करो। But there are 55 people and the people over here are people of some, uh, particular section, वो सेक्शन के लोगों को तकलीफ हो जाती है और दूसरा उनके अगेंस्ट में तथाकथित देशभक्त इकट्ठे हो जाते हैं। भारत के इंटरेस्ट को, जो डिप्लोमेटिक इंटरेस्ट से किसी को कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब होना चाहिए, ठीक है। तो भाई मतलब एक कम्युनिटी का ये दिक्कत रहा है क्या, खिलाफत आंदोलन भारत में अंग्रेज क्या कर रहे हैं, people are not having any problem but the people have problem because तुर्क के खलीफा को हटा दिया गया था। तुर्क के खलीफा को हटा करके मुस्तफा कमाल पाशा को लाया गया था, खिलाफत आंदोलन कर दिया। तो यहां पे प्रॉब्लम तो है, देयर इज अ प्रॉब्लम, ठीक है। अब मेरी बात किसी को अच्छी लगे बुरी लगे, okay very good. So Balkan war of 1912 and 13, तो हम लिखेंगे 1912-13 का, मोस्ट वेलकम अक्षय, 13 का बल्कान वॉर, बल्कान युद्ध, ये तीन। देन ये तो मुस्लिम लीग के गुस्सा होने का वजह होगा। दूसरा हम लिखेंगे, uh, टू, कांग्रेस वाज अनहैप्पी, ठीक है, Congress was unhappy because of, because of more seats given, more seats given to a particular community, particular community. अब मैं वैसा नहीं हूं कि पर्टिकुलर कम्युनिटी लिखूं, मैं क्लियर लिख रहा हूं। पर्टिकुलर कम्युनिटी यहां पे लिखो Muslims, Muslims despite of their lesser population, lesser population, ठीक है, despite of their lesser population. Congress was unhappy because of more seats given to a particular community, that is bracket में Muslims, despite of their lesser populations, ठीक है, हाँ, despite of, इसको भी आप एक बड़े ब्रैकेट में कर लीजिए, community as, uh, in communal, communal electorate, uh, in separate communal electorate, separate communal electorate, ठीक है। तो यहां पे अब इस बात को हम लिखते हैं, ठीक है, यहां पे लिखो कि कांग्रेस भी ब्रिटिश सरकार से खुश नहीं थी, खुश नहीं थी क्योंकि पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल के माध्यम से के माध्यम से किसी विशेष समुदाय को अधिक सीटें, आ, आप लोग कहोगे कि सर बड़ा डिप्लोमेटिक हो गया, ब्रैकेट में मैं लिखूँगा मुस्लिम। दूसरा, you are all going to be a civil servant, चाहे आप हिंदू हैं या मुस्लिम हैं। याद रखिए आपके उत्तर या आपकी मानसिकता, उत्तर तो बाद में लिखना है, आपकी मानसिकता हमेशा ही फेयर होनी चाहिए, फेयर होनी चाहिए। देश प्रेम से तो हो, दिल में हो, देश प्रेम से ओत प्रोत हो करके किसी को हर्ट नहीं करना है। या अगर आप मुस्लिम हैं तो ऐसा नहीं है कि आपको लगे कि देश में जो हो रहा है बिल्कुल गलत हो रहा है, या जो सर कह रहे हैं या फिर उत्तर हम लिख रहे हैं वो गलत लिख रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। Just keep your mind free. बात समझ रहे हैं ना? देश प्रेम अगर बहुत ज्यादा भी बढ़ जाता है तो वो घातक है। इटली और जर्मनी का फाशीवाद और नाजीवाद इसका उदाहरण है। दूसरा, आप देख सकते हैं कि अगर किसी एक चीज से अगर आप, अम, मतलब धर्म समुदाय से संबंध रखते हैं तो आपको ये लगेगा कि भाई देश में खतरा है, तो मतलब सोशल मीडिया से थोड़ा अलग हटिए। सो कांग्रेस भी ब्रिटिश सरकार से खुश नहीं थी। बस आपको ये गोल होना चाहिए कि सिविल सर्वेंट बनना है तो एकदम ही न्यूट्रल रहना है, न्यूट्रल रहना है। देश में शांति व्यवस्था हो, देश की चीजें आराम से चलें, दैट्स इट. आपका यही गोल होना चाहिए, यही सोच होना चाहिए। कांग्रेस भी ब्रिटिश सरकार से खुश नहीं थी। पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल के माध्यम से किसी विशेष समुदाय, ब्रैकेट में लिखिए मुस्लिम, मुस्लिम को ज्यादा सीटें मिली हुई थीं, सीटें मिली हुई थीं, इसलिए कांग्रेस भाई गुस्सा है, ठीक है ना। उसके बाद हमने और क्या लिखाया था, okay, annulment of partition of Bengal हो गया, टर्को ये हो गया, होम रूल मूवमेंट, हाँ होम रूल मूवमेंट, ठीक है। दूसरा, कि थर्ड, सभी लोग आ, ये मतलब राइटिंग तो समझ में आया ना, और बड़ा तो नहीं लिखना है जैसा बताइएगा। हम्म, कि English already, British already had business, ठीक है, ब्रिटिश ऑलरेडी हैड विटनेस, ठीक है, very good, already had witnessed home rule movement, ठीक है, home rule movement, home rule movement. So they had this in mind that Indians are, ठीक है, Indians are hell bound to have self governance. भाई उनको ये बात समझ में आ गई थी होम रूल मूवमेंट के दौरान कि भाई मानेगा नहीं, स्वदेशी, स्वदेशी शासन लेके ही रहेगा। तो स्वदेशी शासन नहीं देंगे तो कुछ ना कुछ थोड़ा सा इनको एडमिनिस्ट्रेशन में लेके आते हैं। क्लियर है कि मानेंगे नहीं भारतीय। देखो लिखे हम कि अंग्रेजों को समझ में आ गई थी, नहीं, होम रूल आंदोलन के बाद लिखो 1915 से 16 के बीच हुए होम रूल आंदोलन के बाद के बाद अंग्रेजों को यह बात समझ में आ गई थी, समझ में आ गई थी कि भारतीय अब स्वशासन के लिए अड़े हुए हैं।
अड़े हुए हैं। तो अड़े हुए हैं तो इसका क्या उपाय है बाबू? हाँ, so they may be, they may be made happy by giving them more role and power in administration. समझ रहे हैं आप लोग? So they may be made happy by giving them more role and power in administration. दूसरा, ये सब मेरे शब्द हैं और ये बिल्कुल ही जो मैं जैसे मैं बोलता हूं वही शब्द हैं। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। British already had witnessed Home Rule movement, so they had this in mind that Indians are hellbound to have self-governance. So they may be made happy by giving them more role and power in administration. चलो, अतः उन्हें, और याद रखिएगा प्रोविजंस इतने इंपॉर्टेंट हैं कि प्रीलिम्स में सीधा-सीधा उठा के पॉइंट रख देता है, उठाएगा पॉइंट रख देगा, उठाएगा पॉइंट रख देगा, उठाएगा पॉइंट रख देगा। समझ रहे हैं? इसलिए बड़े ध्यान से पढ़िएगा इसको, आपकी जिम्मेदारी है, हमारा काम पढ़ा देना है, ठीक है, हर एक डाउट को क्लियर कर देना है। अतः उन्हें, अ, प्रशासन में, प्रशासन में ज्यादा भूमिका एवं शक्ति देकर, शक्ति देकर खुश किया जा सकता है।
बस इतना ही लिखो, वो बाकी सारे वो भी है ना वर्ल्ड वार वगैरह अब ज्यादा हो जाएँगे। तो ये दो तीन चीजें तो दिमाग में रहेंगी, Muslims unhappy, Congress unhappy and people unhappy, home rule आंदोलन। अब English want to make us happy, खुश करना चाहते हैं, राइट, खुश करना चाहते हैं। तो आप क्या करेंगे, खुश करना चाहेंगे तो Montagu-Chelmsford लेके आएँगे। चलो बहुत चालाक हैं। आपको एक बात पता है, इंग्लिश को, ब्रिटिशर्स को, ब्रिटिशर्स बहुत ही जेंटलमैन माने जाते हैं, भले कुरकुट हों but they are very clever and still they are called very, मतलब आज भी ब्रिटिश जेंटलमैन की हर एक जगह पे मतलब, अ, मिसाल दी जाती है। आप में से कई लोगों के पास, कई लोग अपने माता-पिता के साथ जाते हैं, माता-पिता, बहन, भाई, राइट। कितने लोग अगर कार में जा रहे हैं तो माता जी के लिए या बहन के लिए या वाइफ के लिए जाकर के गाड़ी का वो खींचेंगे, दरवाजा खोलेंगे। हम में से कोई नहीं करता, मेरे पास भी है, मैं भी जाता हूँ, मैं भी ड्राइविंग सीट पे बैठ जाता हूँ, मतलब बैठो, ठीक है। <laughs> दादी माँ है उनके लिए भी मैं खुद बैठ जाता हूँ और कहता हूँ कि भाई बैठ जाइए, राइट, बिकॉज वो हमारी आदतों में नहीं है, वो हमारे इंडियन आदतों में नहीं है, उतना शिष्टाचार हमारी आदतों में नहीं है। वो भले दुष्ट हैं, वो क्लेवर हैं, they were very clever but they do it, वो ऐसा काम करते हैं। कितने लोग आप में से, अ, उधर जाते हैं, हम्म, क्या बोलते हैं, हो-, होटल्स वगैरह में खाना खाने, होटल्स वगैरह में खाना खाने, तो कितने लोग माता जी के लिए, दादी माँ के लिए, बहन के लिए, गर्लफ्रेंड के लिए, वाइफ के लिए कितने लोग कुर्सी खींचते हैं? कोई नहीं खींचता है, ठीक है, बिल्कुल कोई नहीं खींचता है। लेकिन देखो ब्रिटिशर्स अगर गए हैं तो अधिकतर मोस्टली जो ब्रिटिश जेंटलमैन है वो ये काम करेंगे, ठीक है, ब्रिटिश जेंटलमैन ये काम करेंगे। हमारे यहाँ छींकने खांसने के बाद कोई थैंक यू बोल दे, एक्सक्यूज मी, जैसे <coughs> सॉरी, तो लोग यहाँ देखते हैं ये क्या, क्या कर दिए कि सॉरी है, ऐसा है ना, वो इंग्लिश करते हैं, राइट। चलो, तो बड़े जेंटलमैन हैं, बड़े चालू हैं, बहुत चालू, ठीक है, अंग्रेज बहुत चालू हैं। तो अब हम ले आते हैं फोर। तो इसलिए उनको पता है कि अगर गुस्सा है कोई तो किस प्रकार उसको खुश करना है, ठीक है। तो अब देखो, सो ठीक है, हाँ। So then secretary of, then secretary of state, then secretary मतलब कि उस समय का सेक्रेटरी, ठीक है। So then secretary of state क्या था? Lord Chelmsford, Lord Chelmsford, Lord Chelmsford and the viceroy of India, sorry sorry Lord Chelmsford नहीं है भाई, मॉन्टेग है ये, <laughs> उल्टा लिख दिया। So then secretary of state Montagu, क्या नाम है? एडविन मॉन्टेग, यहां पे लिख लो Edwin Montagu and the viceroy of India. Exam में भूल गए तो मॉन्टेग भी लिखेंगे तो कोई नंबर नहीं काटेगा। And viceroy of India Lord Chelmsford, Lord Chelmsford क्या किया? Brought constitutional reforms. Hmm. Brought constitutional reforms. Sorry, brought constitutional, ये मैं दूसरे पेन से लिखना था, दूसरे पेन लिख लिया, ठीक है। सो लिखूंगा कि, अ, brought constitutional reforms, constitutional reforms, which is known as, which is known as, क्या नाम है? Montagu, Montagu Chelmsford Reforms, Montagu Chelmsford Reforms, ठीक है। हम्म, which was brought in which was brought in which was brought in in by the enactment of enactment of Government of India Act India Act 1919, 1919। ठीक है, तो यहाँ से सीधी बात देखिए भैया कि उस समय के भारत के राज्य सचिव, सो नहीं, सो मतलब, आ, यहाँ पे हम लिखेंगे सो का मतलब वन मिनट, पहले इतने लोग गुस्सा हैं, अतः उस समय के, या कई सारे लोग तत्कालीन लिखते हैं, तत्कालीन, अतः तत्कालीन भारतीय, भारतीय राज्य सचिव, राज्य सचिव एडविन मोंटेग, एडविन मोंटेग एवं तत्कालीन भारत, भारतीय viceroy, तत्कालीन viceroy, viceroy Lord Chelmsford, Lord Chelmsford ने कुछ संवैधानिक सुधार लाए। सुधार लाए जिन्हें Montagu-Chelmsford सुधार कहते हैं।
Montagu-Chelmsford सुधार कहते हैं, जिसे भारत सरकार अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम 1919 में लाया गया, 1919 के द्वारा लाया गया, के द्वारा लाया गया। ठीक है, बोलिएगा, मैं करता हूं ओके बड़ों के लिए। ओके, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स का मतलब क्या होता है? Do you understand constitutional reform का मतलब? कॉन्स्टिट्यूशन, आपको क्या पता है कि क्या इंग्लैंड में क्या कोई कॉन्स्टिट्यूशन है? इंग्लैंड में जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इज इट रिटन? बताइए अक्षय, यू देयर? मैं ध्यान नहीं दे रहा था। नहीं, इंग्लैंड में कॉन्स्टिट्यूशन है, आज भी है। Is it written? But not in written form. समझ रहे हैं? यानी कि आप समझ लो कि वहां पे भी एक्ट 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 आते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन का कोई किताब नहीं है उनके पास, रिटर्न नहीं है, राइट? तो अगर वो भारत में ये चीजें ला रहे हैं तो ये अपने हिसाब से वो कॉन्स्टिट्यूशन का ही हिस्सा है, बस रिटर्न फॉर्म में, मतलब कोई किताब नहीं है। That means Akshay, what I mean to say here that our constitution didn't exist at time, but whatever the English were doing, they were actually making the constitution reforms जिससे देश चलाया जा सके। तो कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म इसको कह सकते हैं ना, संवैधानिक। हम्म, इसको कह सकते हैं। वेरी गुड, लाया गया। ठीक है, चलो अब लिखो द मेन पर्पस वाज, सीधी सी बात है, the sole purpose was, main purpose क्या था भाई? टू एंश्योर भारतीयों का रिप्रेजेंटेशन गवर्नमेंट में ज्यादा बढ़े, ठीक है। To the sole purpose was to ensure Indians, the sole purpose was to ensure representation of Indians, representation of Indians in the government, in the government. यानी कि यहां पे पांचवा अगर हम लिखें तो ये क्यों लाया गया? तो भाई इसका मुख्य उद्देश्य, इसका मुख्य उद्देश्य सरकार में, सरकार में भारतीयों का, भारतीयों के प्रतिनिधित्व को बढ़ाना था, ठीक है, प्रतिनिधित्व को बढ़ाना, को सुनिश्चित करना था, प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करना था, ठीक है। हाँ, बोला कि this act, this act brought reforms, reforms at the center as well as at provinces. ठीक है, तो यहां पे लिखिए कि इस अधिनियम के माध्यम से, इस अधिनियम से केंद्र सरकार के साथ-साथ, सरकार के साथ-साथ प्रांतों में भी, प्रांतों में भी क्या हुए? प्रांतों में भी सुधार हुए। ठीक है, सो दिस इज ऑल, ये है हमारा बैकग्राउंड। मुस्लिम गुस्सा है, कांग्रेस गुस्सा है, लोग गुस्सा है। मुस्लिम गुस्सा, बंगाल के विभाजन रद्द, तुर्क इटली युद्ध और बल्कान युद्ध। कांग्रेस गुस्सा, भाई तुम पृथक पृथक, अ, सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल ले आए हो, मुस्लिमों को तुम उनकी जनसंख्या से ज्यादा सीटें दे रखे हो, और बाकी सारे लोग गुस्सा। 1915-16 में होम रूल के द्वारा स्वशासन चाहिए। अंग्रेजों ने कहा अरे यार स्वशासन कौन देखता है यार, तुमको, तुमको हम ज्यादा सीटें दे देते हैं, चुप रहो। और इसीलिए दोनों ने फिर बैठ के कॉन्स्पायर किया, कॉन्स्पिरेसी, षड्यंत्र रचा, षड्यंत्र रचा। State, state secretary of state Edmund Montagu और viceroy of India Lord Chelmsford ने कहा कि एक काम करते हैं, बड़ा मतलब परेशान कर रहा है सब, तो एक काम करते हैं कि कुछ रिफॉर्म लेके आते हैं, खुश हो जाएँगे। और उसी रिफॉर्म को Montagu-Chelmsford Reforms कहा गया और यह 1919 में आया। क्या मु-, मुख्य उद्देश्य था? भारतीयों को और ज्यादा प्रतिनिधित्व सरकार में देना, और इससे केंद्र सरकार के साथ साथ प्रांतों में भी सुधार किए गए। एनी डाउट, बैकग्राउंड में किसी को भी डाउट है अभी पूछिए। हाँ, सभी गुस्सा थे, ठीक है। सुधार है, सुधार इसलिए है क्योंकि वो लोग गुस्सा है, उनको खुश करने के लिए। देखो सब भाग गया फिर, चलो कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम देखते हैं प्रोविजंस ऑफ द एक्ट। तो हाँ, नहीं नहीं, सब हैं, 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 एक दो भागे हैं। चलो, तो प्रोविजंस ध्यान दीजिएगा, provisions of, okay okay, very good very good, provisions of government. कल कौन एक, अ, किसी ने कमेंट किया था कि जो है ये पढ़ती हैं कि नहीं हंसी, तो मैं बोला कि यहाँ पे जो नहीं पढ़ने वाला है वो भाग जाएगा, <laughs> तुरंत ही भाग जाएगा। तो provisions of Government of India Act, तबीयत खराब है तो वो तो that separate thing. Provisions of Government of India Act 1919। अब शुरू हो रहा है कि भारत सरकार अधिनियम भारत सरकार अधिनियम अधिनियम 1919 के प्रावधान। Okay okay, very good Akshata. <laughs> चलो वेरी गुड अजय। सो भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रावधान, ठीक है, क्योंकि क्लास लंबी जाएगी इसलिए मैं बोल रहा हूं कि भाई अभी तो अभी तो लिखना है, अभी खाली बैकग्राउंड हुआ है, उसके बाद से पहले प्रावधान होंगे, उसके बाद उसे लाभ होंगे, उसे ड्रॉबैक होंगे, उसके बाद उसकी घटनाएं होंगी। तो जहां पे भी आपको लगे ज्यादा हो रहा है तो आप लोग प्लीज बताना कि सर इसको फिर हम कल कर देंगे। तो कल हम लोग, अगर आपको लगे कि ज्यादा हो रहा है तो कल करेंगे, और कल हम इसकी मॉडर्न हिस्ट्री की जगह पे इसको करेंगे, ठीक है। बट जस्ट परेशान होने की जरूरत नहीं है। So provisions of Government of India Act 1919, सबसे पहले हम बात करेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट में। यहां पे सबसे पहले लिखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट। कल हमने आप लोगों को एक चीज समझाई थी, सब्जेक्ट्स। मैंने कल आपको बताया था ना, यहां पे सब्जेक्ट्स जो आज हमारे केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में विषयों का बंटवारा है। विषय किस लिए, ध्यान देना, विषय या सब्जेक्ट किस लिए, कानून बनाने के लिए। विषयों का बंटवारा कानून बनाने के लिए जो आज है, कितना है हमारे सेवन शेड्यूल में, सातवीं अनुसूची में बात की गई है डिवीजन ऑफ पावर की। उसमें तीन लिस्ट है, देर आर थ्री लिस्ट, तीन सूची है। पहली सूची है संघ सूची। आज उसमें 97, जब वो स्टार्ट हुआ था उसमें संतानवे संतानवे विषय थे। There were 97 subjects, now it is 100 subject. जो लिस्ट टू है उसमें छाछठ सब्जेक्ट थे, 66, now it is 61, या राज्य सूची, स्टेट लिस्ट, जिसके ऊपर स्टेट गवर्नमेंट कानून बना सकती है। ध्यान दीजिएगा, आज में उस समय में क्या अंतर है, आज में और उस समय में यही अंतर है, ठीक है, यही अंतर है कि भाई उस समय सिर्फ दो ही था, उस समय दो ही लिस्ट थी, कौन कौन सी, सेंट्रल एंड प्रोविंशियल सब्जेक्ट थे, लेकिन आज तीन है, यूनियन, स्टेट एंड कंकरेंट।
तो सेवन शेड्यूल में ये लिखने के लिखना नहीं है, सेवन शेड्यूल में डिवीजन ऑफ पावर कहा गया है, सत्ता का विभाजन। List one union, union list 97 subject पहले थे, अभी 100 हैं। लिस्ट टू स्टेट लिस्ट 66 सब्जेक्ट पहले थे, आज 60 हैं, 61 हैं। लिस्ट थ्री कंकरेंट लिस्ट 47 पहले थे, आज 52 हैं। हिंदी की बात करें तो सत्ता के विभाजन की बात हो रही है। सूची एक संघ सूची पहले सत्तानवे थे, अब 100 हैं। सूची दो राज्य सूची पहले छाछठ थे, आज इकसठ हैं। सूची तीन समवर्ती सूची पहले सैंतालीस थे, अभी बावन है। संघ सूची पे सिर्फ संघ सरकार कानून बना सकती है, राज्य सूची पे सिर्फ राज्य सरकार कानून बना सकती है। समवर्ती सूची में राज्य और केंद्र सरकारें दोनों ही कानून बना सकती हैं, लेकिन कानून किसका मान्य होगा? सेंटर का, क्योंकि हमारे यहां पे सेंटर को पावरफुल रखा गया है। तो इसकी शुरुआत जो हमारे संविधान में है, इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1919 में, क्योंकि सबसे पहले उसमें प्रोविजन आया था सेंट्रल एंड प्रोविंशियल सब्जेक्ट के बंटवारे का। ठीक है, सेंट्रल और प्रोविंशियल सब्जेक्ट के बंटवारे का। चलो ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट की हम बात कर रहे हैं। I am talking about the केंद्र सरकार, केंद्र सरकार, केंद्र सरकार। और फिर हम बात कर रहे हैं यहां पे किसकी? सब्जेक्ट की, यानी कि हम बात कर रहे हैं विषयों की, बी नहीं व, हम बात कर रहे हैं विषयों की। ठीक है, विषयों की बात हो रही है। तो यहां पे लिखो कि अब यहां पे विषय किसको दिए जाएंगे, तो यहां पे हम लिखेंगे कि जो भी विषय, जो विषय राष्ट्रीय महत्व के थे, नहीं सीधी सीधी बात लिखो, राष्ट्रीय महत्व के, राष्ट्रीय महत्व या, ठीक है, एक से ज्यादा प्रांतों, हाँ ज्यादा प्रांतों से संबंधित से संबंधित से संबंधित विषय, ठीक है, केंद्र, ठीक है, इसको क्या कह रहे हैं, केंद्र स्तर पर, केंद्र स्तर पर प्रशासित किए जाते थे, प्रशासित किए जाते थे। यहां पे लिखो कि the matter of the matter of national importance importance and ठीक है, द मैटर ऑफ, एक मिनट, द सब्जेक्ट्स ऑफ, या सब्जेक्ट की जगह मैटर लिखो, सब्जेक्ट में कंफ्यूज करेंगे। The matters of national importance and matters related to more than one province, one province, provinces were administered by center. Center. कौन-कौन से मुद्दे हैं भाई इसमें? मुद्दे कौन-कौन से हैं? एज सच एज, कौन-कौन से मुद्दे हो सकते हैं? तो इसमें मुद्दे हैं भैया फॉरेन अफेयर्स, फॉरेन अफेयर्स विदेश मुद्दा, ठीक है, डिफेंस, आज भी, आज भी ये सेंटर, अ, अ, हमारे यूनियन लिस्ट में ही है। पॉलिटिकल रिलेशन, पॉलिटिकल रिलेशन, उसके बाद से कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन, उसके बाद पब्लिक डेप्ट, पब्लिक डेप्ट, उसके बाद से क्रिमिनल लॉज एटसेट्रा। ठीक है, यहां पे देखो जैसे कि, जैसे कि विदेश मामले, विदेश मामले, रक्षा, राजनैतिक संबंध, फिर, अ, दूरसंचार, कम्युनिकेशन, हाँ कम्युनिकेशन मतलब कि आपका संचार के, संचार संबंधी, फिर पब्लिक डेप्ट यानी कि हम कहेंगे कि राजकीय ऋण, तथा क्रिमिनल लॉ, आपराधिक कानून आदि। ठीक है, हम्म, यहां पे लिखो the central legislature, the central legislature was made, was made more powerful, more powerful by more representation. यहां पे लिखो कि केंद्रीय लेजिस्लेटिव की बात हो रही है, चलो केंद्रीय हाँ नहीं, लेजिस्लेटिव की अभी बात नहीं हो रही है, सेंट्रल पूरे लेजिस्लेचर की बात हो रही है, एग्जीक्यूटिव की भी बात हो रही है और लेजिस्लेचर की भी बात हो रही है। ठीक है, तो हम सीधी सीधी बात लिखते हैं। चलो, केंद्रीय, क्योंकि संख्या भारतीयों की उधर भी बड़ी है, विधान परिषद दोनों जगह, सिर्फ एक ही को लिखो, केंद्रीय विधान परिषद को में या फिर को अधिक प्रतिनिधित्व देकर, अधिक प्रतिनिधित्व देकर अधिक शक्तिशाली बनाया गया। अधिक प्रतिनिधित्व देकर अधिक शक्तिशाली बनाया गया। एनी डाउट, यहां तक किसी को कोई शक संदेह है पूछिए। ठीक है, Present time one more residuary power है जो किसी लिस्ट में नहीं है, उसके ऊपर केंद्र बना सकता है। But when I talk about यहां पे किसी पर्टिकुलर लिस्ट की प्रोविजंस की, तो वहां पे तीन ही की बात करेंगे हम। ठीक, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची की। ठीक है अक्षय, अब नींद तो आती है लेकिन क्या करें, करना पड़ता है, राइट साक्षी? हमको क्या है कि ये पैसे वालों का बाजार खराब करना है, अब चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। ठीक है, पैसे वालों का बाजार खराब करना है, चाहे कितना भी टाइम लगे, मुझे ये काम करना है। पैसा जो शिक्षा में इन लोगों ने बेचा बेची कर रखी है वो चीज दूर करनी है। चलिए, तो provisions of Government of India Act central government के बारे में आप समझ गए। नेक्स्ट हम देखते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट। अब इसको दो भागों में हम बांट के समझेंगे, एग्जीक्यूटिव में क्या हुआ और लेजिस्लेटिव असेंबली में क्या हुआ, लेजिस्लेटिव काउंसिल में। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे एग्जीक्यूटिव, एकदम बढ़िया से।
एग्जीक्यूटिव, ठीक है, या लिख लो यहाँ पे सेंट्रल एग्जीक्यूटिव, नहीं तो तुरंत भूलोगे कि सर कहाँ की बात हो रही है। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव यानी कि केंद्रीय कार्यकारिणी। अब ये केंद्रीय कार्यकारिणी क्या है, बहुत सारे तुरंत ही डाउट में आएँगे, लेकिन हम यहाँ पे बता देते हैं आपको क्या है। तो लिखो कि executive of viceroy executive council लिख लो। क्या भैया? Viceroy एग्जीक्यूटिव, viceroy या executive council of viceroy. Executive council of viceroy. केंद्रीय कार्यकारिणी कहने का मतलब है कि भैया viceroy की viceroy की कार्यकारिणी परिषद, ठीक है। हम्म, यहाँ से लिखना शुरू करें। यहाँ लिखो viceroy बिकेम, viceroy बिकेम क्या बन गया viceroy? बिल्कुल सबसे पावरफुल अथॉरिटी बन गया। हाँ, viceroy became the chief, the chief, हाँ, द चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। आज हमारे देश में who is the chief, who is the chief of the executive? बताइए, कार्यकारिणी का मुखिया किसको कहा जाता है? चीफ ऑफ द एग्जीक्यूटिव कौन है हमारे देश में आज? बोलिए।
अरे बताओ, who is the chief of the executive? Akshay कह रहे हैं प्रे-, प्रेसिडेंट। अगर मैं पूछी who is the chief of the government, दोनों लिखिए, चीफ ऑफ द गवर्नमेंट कौन है and chief of the executive कौन है। सब लोग अलग-अलग जवाब लिखे हैं। दो, दो क्वेश्चन है इसमें। Who is the chief of, who is the chief of executive, who is the chief of the government at centre. दोनों जवाब एक साथ टाइप करके लिखिए कि ये है, तब तक मैं आगे लिख रहा हूं, ठीक है। viceroy, नो गूगल, viceroy मुख्य न, ओके वेरी गुड अंशी। viceroy कार्यकारिणी के, very good, chief PM executive president. Sakshi अपने उत्तर को सुधारिए। चीफ ऑफ एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट है एंड चीफ ऑफ गवर्नमेंट, वो अगर आप कहेंगे कि कार्यकारिणी का मुखिया कौन है तो प्र-, तो कार्यकारिणी का मुखिया राष्ट्रपति है, सरकार का मुखिया कौन है तो वो प्रधानमंत्री है। हम्म, सो viceroy कार्यकारिणी का मुखिया हो गया, ठीक है, का मुखिया हो गया। अब वो गांव वाला मुखिया नहीं है ये, ठीक है, हाँ ठीक है। सो अभी नेक्स्ट हम लिखते हैं there had to be, there had to be at least eight members, eight members, bracket में लिख लो maximum 12 members. There had to be at least 8 members in Executive Council of Viceroy wherein, wherein three members, three members were Indians. ठीक है, there was no lady member, there was no lady member in it. ठीक है, सीधी सी बात लिखो, लिखो कि viceroy के कार्यकारिणी परिषद में में आठ सदस्य होने थे, में आठ सदस्य, ब्रैकेट में लिख लो अधिकतम बारह सदस्य, अधिकतम बारह सदस्य होने थे, जिसमें से तीन सदस्य भारतीय थे, आठ में से तीन। कोई भी इस परिषद में किसी महिला, किसी महिला इस परिषद में किसी महिला सदस्य नहीं थी, नहीं थी या नहीं होनी थी। सबको ये बात क्लियर हुई?
ओके, जहां पे भी डाउट आएगा तुरंत पूछेंगे, बताइएगा। हाँ, <clears throat> दूसरा, आप लोगों को बजट, बजट आता है तो आप लोग बजट के बारे में जानते हो, कभी-कभी बजट देखे हो, वहां पे कट इन ग्रांट होता है। बजट जब पेश होता है तो जितने भी मंत्रालय हैं उन मंत्रालयों, मंत्रालय जो होते हैं वो ग्रांट्स मांगते हैं, ग्रांट्स कि भाई मुझे इतना चाहिए, मुझे इतना चाहिए, मुझे इतना चाहिए, मुझे इतना चाहिए। ऑलरेडी उन मंत्रालयों को दिया जाता है, राइट। तो बजट पेज वोटिंग के पहले डिस्कशन होता है, डिस्कशन होता है, वोटिंग के पहले डिस्कशन होता है। उस डिस्कशन में कट, कट मोशन आते हैं, कट मोशन याद है आपको, कट मोशन आते हैं, राइट। उसको कहते हैं कट इन ग्रांट मोशन। उसमें जीरो कट होता है, मैक्सिमम कभी वन रुपीज कट होता है, राइट। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि जो अपोजिशन है या जो भी वहां पे, अ, जो लोग बैठे हैं, हाँ ठीक है, नहीं ये, ये, ये क्या है? कट, कट का मतलब, कट ग्रांट्स का मतलब क्या है? यहां पे किसी भी मंत्रालय के द्वारा मांगे गए जितने पैसे हैं उसके ऊपर सवाल उठाना, सबको पता है ये, उसके ऊपर सवाल उठाना कि भाई इतने पैसे तो नहीं लगेंगे, इतने पैसे तो नहीं लगेंगे, ठीक है। उसके बाद उसके ऊपर डिस्कशन होता है, तब जाकर के भाई गवर्नमेंट उसको पारित करती है। Three type of cut, economic cut, policy cut and token cut. चलो हम उस डिटेल में अभी नहीं जाएंगे क्योंकि हम अभी वहां पे नहीं पहुंचे हैं, बट ये जान लो कि कट इन ग्रांट होता है। उस समय अब हम जो बात कहने जा रहे हैं उससे संबंधित है, इसलिए जो viceroy थे वो अगर मान लो कि किसी ने कोई कट किया है, मंत्रालय ने पैसे मांगे, किसी ने मोशन करके कट करा दिया, राइट, कि इतने पैसे नहीं जाने हैं और उसमें कटिंग करनी है, तो गवर्नर viceroy के पास पावर थी, बोले अट कोई कट नहीं, राइट। यानी he was having the power to restore the cut in grant, समझ रहे हैं। दूसरा, मान लो कि कोई अधिनियम आया, किसी कोई भी व्यक्ति लेकर के आया, विधेयक आया, बिल आया, तो बिल आता है तो क्या होता है? बिल आता है तो ये होता है ना कि पहले लोकसभा में पास होता है, तब राज्यसभा में पास होता है, समझ रहे हो? तो मान लो कि अब यहाँ पे बिल जो आया है, जो बिल आया है या विधेयक आया है, विधेयक, बिल मतलब कि टेलीफोन बिल या फिर खाने का बिल नहीं, I am talking about the विधेयक। विधेयक जो आया है, मान लो कि कोई लेके आया, तो लोकसभा ने उसको पास नहीं किया, राज्यसभा ने भी पास नहीं किया, तो तो पास ही नहीं होगा। प्रेसिडेंट का काम तो बस ये है कि बिल आएगा तो उस पर साइन करना है, अपनी स्वीकृति देनी है, या पसंद नहीं है तो वापस कीजिए कि जाओ भाई थोड़ा देख लेना, फिर से, हाँ फिर से चेक करके दो, दोबारा जाएगा तो साइन करना है। हाँ, पॉकेट में डाल सकता है, उसको नहीं पसंद है, नहीं देना है तो वो क्या करेगा, पॉकेट में डाल, पॉकेट में डाल लेगा, सेशन खत्म, धीरे धीरे गवर्नमेंट खत्म, समझ रहे हैं? अगर लास्ट टाइम में कुछ होगा जवाब ही नहीं देगा, और आप प्रेसिडेंट से पूछ नहीं सकते हैं कि बिलवा का क्या हुआ, विधेयक सर आपको दिए थे, लोकसभा राज्यसभा से पास किए थे। इस प्रकार के हमारे राष्ट्रपति के पास ऐसे पावर हैं। लेकिन राष्ट्रपति, हाँ, लेकिन राष्ट्रपति जो है कभी भी आप कोई बिल या विधेयक नहीं पास हो रहा है तो उसमें कुछ नहीं करता है। लेकिन viceroy के पास क्या पावर थी भाई? viceroy के पास पावर थी कि अगर आपने बजट के ऊपर कुछ कट लगा दिया है तो उसको रिस्टोर कर देगा। बोला नहीं, बजट जितना था उतना ही रहेगा। अगर आपने कोई बिल, चाहे लोकसभा या राज्यसभा में, उस समय दो हाउसेस भी बन गई थी, हम आगे जानेंगे, तो अगर कोई बिल जो है उसको राज्यसभा ने या लोकसभा में डाउन कर दिया गया तो प्रेसिडेंट अपने मन से, प्रेसिडेंट नहीं viceroy अपने मन से कहता था बिल आया मतलब मैं कह रहा हूँ कानून बनेगा, वो सर्टिफाई कर देता था कि हाँ भाई बिल आया है तो कानून बनेगा, ठीक है। और वो सर्टिफाई कानून बनेगा तो कानून बनाने का तो अधिकार था नहीं, तो वो आज जो हमारे गवर्नमेंट के पास है ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस, तो ऑर्डिनेंस कब लाया जाता है? ऑर्डिनेंस तो तब लाया जाता है ना कि पार्लियामेंट जब सेशन में ना हो, राइट। और ऑर्डिनेंस आने के बाद मैक्सिमम छह महीने तक रह सकता है, छह महीने के बाद नहीं रह सकता। वैसे ही viceroy काम करता था, जो भी कट होते थे उसको रिस्टोर कर देता था। सेंट्रल लेजिस्लेशन में अगर कोई भी बिल रिजेक्ट कर दिया गया तो फिर उसके ऊपर ऑर्डिनेंस ले आता था छह महीने के लिए। बोलिएगा, किसी को कोई शक संदेह है तुरंत ही पूछेगा कि सर क्या दिक्कत है, ठीक है। चलो तो अब हम लिखते हैं, हाँ, the governor general, uh, the viceroy, the viceroy had the power to restore, restore cuts in grants, restore cuts in grants, and he also certified bills rejected by, ठीक है, he also certified bills rejected by central legislature. And issued ordinances, और तुरंत ही ऑर्डिनेंस इशू कर देता था। तो अब लिखो कि viceroy के पास, viceroy, ठीक है, बजट में मंत्रालयों द्वारा, ठीक है, मंत्रालयों द्वारा किए गए अनुदान मांग, अनुदान मांग, यहां से viceroy हटा दो, बजट में मंत्रालयों द्वारा किए गए अनुदान मांग पर यदि, यदि कटौती कटौती प्रस्ताव आ जाए तो भी viceroy उसे, viceroy उस कटौती प्रस्ताव को को अपने मन के अनुसार ठीक है, स्वीकृति देता था या फिर से लागू करता था। ठीक है, मतलब उसको हटा देगा, मन करेगा मानेगा, अनुदान मांग को मान लेगा, या मन करेगा तो कटौती प्रस्ताव को कहेगा नहीं चलेगा, जो मैं कह रहा हूं वो होगा। ठीक है, बताइएगा। दूसरा फिर क्या है भैया, he also certified bills rejected by central legislature. दूसरा इसी में लिख लो कि अगर कोई विधेयक, कोई विधेयक केंद्रीय विधान परिषद में में पारित न हो तब भी viceroy उसे सत्यापित कर viceroy उसे सत्यापित कर certified bills rejected by central legislature and issued ordinance, तो तब भी viceroy उसे सत्यापित कर ऑर्डिनेंस को क्या बोलते हैं, ऑर्डिनेंस को हिंदी में क्या कहते हैं बताइए? Ordinance meaning in Hindi. अरे अध्यादेश है बाबू, अध्यादेश ला सकता था और वो अध्यादेश आज की तरह ही छह महीने के लिए होती थी। बोलिएगा, ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड? अध्यादेश, वेरी गुड। दीप्ति जय हिंद। Members have only advisory power, you can say that. Members have only advisory powers, you can say that. Members को एडवाइजरी पावर नहीं कह सकते, they had power, उनके पास पावर थी। अब तो वो वोट वोट सब करते थे, बट उनके वोट को कहीं पे भी खारिज किया जा सकता था। पावरफुल हमारा viceroy था बहुत ही ज्यादा, ठीक है। एनी डाउट किसी को? अब इसी में देखेंगे रिफॉर्म्स इन लेजिस्लेचर। बोलिएगा। एक काम करते हैं भैया, viceroy की पावर देख ले, इसी में लिख लेते हैं कि viceroy की पावर क्या है। तो अब हम लिखेंगे powers of viceroy. Powers of viceroy, क्या क्या viceroy की पावर है भाई, ठीक है। तो लिखो भैया viceroy की शक्तियाँ। पहले दो गो शक्ति तो उसका देख ही लिए होंगे, आपको अंदाजा तो लग ही गया होगा, ठीक है। देख लो और क्या पावर है भाई। हाँ, पहला पावर, पहला पावर ये है, ही एड्रेस्ड, ही एड्रेस्ड, एड्रेस्ड लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर में जाके संबोधित कर सकता था, ठीक है। ही एड्रेस लेजिस्लेचर। तो यहाँ पे लिखो कि विधायिका को विधायिका मतलब केंद्रीय विधायिका, विधायिका को संबोधित करता था, संबोधित कर सकता था। अब आप पूछोगे सर लेजिस्लेटिव असेंबली की काउंसिल ऑफ स्टेट, तो हम कहेंगे दोनों कर सकता था। अच्छा आप ये बताइए, अभी आपके पार्लियामेंट में थोड़ा बहुत सब लोग पढ़ ही रहे होंगे, ठीक है, अभी आपके पार्लियामेंट में कौन जो है, आ, मीटिंग बुलाता है, उसको एडजॉर्न करता है, ठीक है, पार्लियामेंट में कौन मीटिंग बुलाता है, कौन उसको एडजॉर्न करता है और ये सारे काम काम करता है, मतलब आगे के लिए, फिर नेक्स्ट के लिए, या फिर, ठीक है, बोलिए, या उसको भंग कर सकता है। ओके, सोनी सिंह जय हिंद एंड दीप्ति जय हिंद, कोई बात नहीं, ओके ठीक है। तो फर्स्ट है, हाँ प्रेसिडेंट बुलाता है, आई थिंक, क्या बात बोल रहे हैं, कौन एड्रेस करता है, मतलब, अ, एडजॉर्नमेंट, एडजॉर्न कौन कर सकता है, या फिर, अ, ये कौन करता है? मीटिंग तो प्रेसिडेंट बुला सकता है, एडजॉर्नमेंट ऑफ पार्लियामेंट सेशन कौन करता है, एडजॉर्न कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है या फिर लोकसभा अध्यक्ष करता है या प्रेसिडेंट करता है? हाँ, एडजॉर्नमेंट जो है वो स्पीकर करता है, स्पीकर करता है, दैट इज लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है। तो मीटिंग तो भाई प्रेसिडेंट बुला सकता है, मीटिंग बुला सकता है, बट पूरे अगर हम सेशन वगैरह की बात करें तो सेशन को बुलाना, सेशन को एडजॉर्न करना, ये सारा काम स्पीकर का है। उस समय किसका काम था? उस समय काम था भैया, उस समय काम था प्रेसिडेंट नहीं viceroy का। वेरी गुड, वेरी गुड। इधर अक्षय ने प्रेसिडेंट कहना शुरू किया, अंशी ने प्रेसिडेंट कहा, कांति सिंह प्रेसिडेंट बुलाता है, ऑफ कोर्स बुला सकता है जब भी उसको लगे कि किसी मुद्दे पे लोग नहीं मिल पा रहे हैं, देन, अ, जो है ज्वाइंट, ज्वाइंट उनको बुलाया जा सकता है, ठीक है। चलो, तो ही एड्रेस लेजिस्लेचर। दूसरा है कि इसको और क्या पावर थी, so he had the power He had the power to call for meeting, ठीक है, to call for meeting, to adjourn it. And to adjourn it. ठीक है, तो लिखो कि viceroy के पास, viceroy, viceroy एडजॉर्न मीटिंग, हाँ ठीक है, adjourn the legislature. He had the power to call for meeting and adjourn, ठीक है, adjourn and to adjourn it. Power to call for meeting of legislature, यहां पे पूरे पूरा शब्द लिखो, meeting of legislature and adjourn it. ठीक है, अब यहां पे देखो, viceroy के पास विधायिका को बुलाने, एडजॉर्न को क्या कहते हैं? एडजॉर्न मीनिंग इन हिंदी बोलिए, anyone? Adjourn meaning in Hindi, विधायिका को बुलाने या किसी दूसरे समय तक स्थगित करने, दूसरे समय तक स्थगित करने की शक्ति थी। परेशान इसलिए नहीं होना है इस क्लास को पढ़ते समय, क्यों? क्योंकि दो ही काफी बड़े-बड़े एक्ट हैं। आप सोच लो कि हिस्ट्री की भी क्लास यहीं पे कर रहे हो, आप सोच लो कि, अ, polity की भी क्लास यहीं पे कर रहे हो। हाँ, ठीक है, हाँ नहीं, स्थगित करना, स्थगित करना, भंग करना या समाप्त करना नहीं होता है। एडजॉर्नमेंट मतलब उसको अगले समय के लिए टाल देना, ठीक है। एडजॉर्नमेंट मतलब उसको अगले समय। Who have power to summon joint sitting and dissolve houses, and second, who has power to adjourn house. So I answer in separate. नहीं, हमने ज्वाइंट सिटिंग की कभी बात नहीं की थी। I never called for joint sitting, मैंने ज्वाइंट सिटिंग नहीं कही थी, हमने बस कहा था कि लेजिस्लेचर को, ठीक है, हमने खाली लेजिस्लेचर को कहा था, ज्वाइंट का हम बात नहीं कहे थे, हमने कहा था कि लेजिस्लेचर को बुलाना, एडजॉर्न करना है। चलो ठीक है, आपके मैसेजेस पता नहीं कितने देर में आते हैं। ओके ठीक है, आगे चलें। So, uh, he addressed legislature, he had the power to call for meeting in le-, legislature and adjourn it. He even had, तीसरा एक और चीज है, he even had the power to repeal the legislature. भंग कर सकता था वो, समझ रहे हैं आप? वह वह विधायिका को भंग करने की भी शक्ति रखता था, को भंग करने की भी शक्ति रखता था, भंग करने की शक्ति रखता था। उसके अलावा the tenure of, the tenure of, ठीक है, legislature, the tenure of legislature was 3 years, 3 years for Central Legislative Assembly Central Legislative Assembly. But, but Viceroy could even had it extended for as many years as he wish. Very good. बोलिएगा कौन बोला डिसॉल्व तो बोले थे, डिसॉल्व तो बोले थे। चलो, मैंने सेशन डिसॉल्व करने की बात की थी, सेशन को डिसॉल्व करने की, और यहाँ पे आप हाउस डिसॉल्व करने की बात कर रहे हैं, समझ रहे हैं? हाउस डिसॉल्व करने में और सेशन डिसॉल्व में अंतर होता है अक्षय, समझ रहे हैं? यहाँ पे सेशन डिसॉल्व करने का मतलब यह सेशन खत्म होता है, हाउस डिसॉल्व करने का मतलब जो अभी प्रेसिडेंट नहीं कर सकता है। हाउस डिसॉल्व मतलब कि लोकसभा भंग होती है। दोनों में अंतर समझ रहे हैं? पार्लियामेंट का कोई एक सेशन लोकसभा का या राज्यसभा का जो है वो सेशन खत्म कर सकता है, लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं क्या प्रेसिडेंट लोकसभा भंग कर सकता है क्या? नहीं कर सकता है, उसके बाबूजी चाहें तब भी नहीं कर सकता है, राइट? उस समय viceroy जब मन करता है बोला कि एक काम करो, ये बोरिया बिस्तरा बंद करो, तुम्हारा लोकसभा यहीं पे खत्म होता है, तो वो कर सकता था। इवन उसके पास ये भी पावर थी, ठीक है, पावर टू रिपील, और इसको ब्रैकेट में लिख लो डिसॉल्व, डिसॉल्व द लेजिस्लेचर, वह विधायिका को भंग करने की भी शक्ति रखता था। दूसरा, आज बत-, ये बताओ कि हमारी लोकसभा कितने सालों के लिए चुनी जाती है? हमारी लोकसभा कितने, एक बार जब गवर्नमेंट बनती है कितने सालों के लिए?
ओके चलो, इसीलिए मैं जितना बोलता हूं उतना क्लियर रहता हूं। बताइए, एक बार पार्लियामेंट, सबसे क्वेश्चन है, everybody who is sitting in the class, कितने सालों के लिए? सालू ने आंसर दिया पांच साल के लिए, पांच साल के लिए, पांच साल के लिए। ओके, अब मुझे बताइए कि आपकी लोक राज्यसभा कितने साल के लिए होती है? राज्यसभा कितने साल के लिए होती है? मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, कान में मतलब तेल नहीं डालना है। सोनी सिंह कह दी छह साल के लिए, अक्षय कर रहे हैं इनडेफिनिट पीरियड। मैं मेंबर्स को नहीं पूछ रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं राज्यसभा कितने सालों के लिए होती है। I am not asking about the members, एकदम क्लियर कट पूछ रहा हूं, यहां पे मेंबर्स की बातें नहीं हो रही है। अंशी फिर भी कह रही है छह साल के लिए, सालू कह रही है छह साल के लिए, सोनी सिंह कह रही है छह साल के लिए। अच्छा वो छोड़ो, अब बात करते हैं भंग। Very good Akshita and Kashyap, Akshita and Kashyap दोनों सही हैं। ये परमानेंट हाउस है। Kanti Singh and Salu and Soni Singh, सभी लोग ये बात जानिए कि यह एक परमानेंट हाउस है राज्यसभा, जो कभी खत्म नहीं होती है। सिर्फ उसके एक सदस्य जो चुने जाते हैं वो अलग-अलग समय पे आते हैं। एक सदस्य जो आएगा वो छह साल के लिए रहेगा, राइट? और हर एक दो साल पे एक तिहाई सदस्य बदल दिए जाते हैं। क्या मैं बात सही कह रहा हूं? लेकिन राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती है, जबकि हाँ वेरी गुड, इसीलिए क्वेश्चन ध्यान से सुनना है, ठीक है। वन थर्ड मेंबर चेंज हो जाते हैं। तो अभी अभी बताएंगे अजय कि क्या एक तिहाई, मान लो अजय बाबू मैं राज्यसभा में चुन के गया हूं पिछले साल ही, और कह रहा है कि एक तिहाई चेंज होने हैं, क्या मुझे पिछ-, आ, अगले साल चेंज कर दिया जाएगा? एक साल के अंदर ही मुझे कहा जाएगा कि एक तिहाई अगर जा सकते हैं तो आप भी जाइए? हाँ, every second year one third change. Now my question is to everyone into the class that if I am a MP in Rajya Sabha, I have joined there in 2021, 21 में ज्वाइन किया, अगले साल दो साल के बाद 2023 में मुझसे कहा कि जसवंत साहब अजय क्वेश्चन नहीं सुन रहा है तुम, ठीक है, क्वेश्चन नहीं सुन रहे हो, राइट। हाँ सालू आप भी सुनिए, क्वेश्चन ध्यान से सुनिए। ए, 2021 में राज्यसभा के मेंबर हम बने हैं, राज्यसभा के सदस्य, और 2023 में कहा कि बाबू Yeshwant Singh आप जो है एक तिहाई मेंबर बदल रहे हैं, काम करो तुम भी बदल जाओ, तुम चेंज हो जाओ, क्या मुझे हटा दिया जाएगा? सबसे पहला जवाब देंगे अजय, सबसे पहला जवाब देंगे अजय। अक्षय ने कह दिया नो, कांति सिंह ने कह दिया नो। हम आप लोगों की बातों से सहमत नहीं हैं, हम, हमें अजय का जवाब चाहिए। विनोद सिंह ने भी कह दिया नो। चलिए सालू भी कह रही हैं नो। अजय बोला बाबू, चलो। The tenure of legislature, Soni Singh भी कह रही है नो। अरे सीधी सी बात है, चलो मैं आगे लिखता हूं। तो यहां पे लिखो the tenure of legislature was 3 years for central legislative assembly. यहां पे हाँ नो, बिल्कुल, अगर मैं एक बार ज्वाइन किया हूं तो मैं पूरा रहूंगा, वेरी गुड, 6 साल रहूंगा, मुझे नहीं मतलब है कि एक तिहाई बदलना है कि क्या है, जो पहले से आया वो पहले जाए, ठीक है। तो यहां पे लिखो कि केंद्रीय विधायिका, केंद्रीय विधायिका का कार्यकाल, आज केंद्रीय विधायिका का कार्यकाल आज कितने साल का होता है? 5 साल का होता है, 5 साल का, लोअर हाउस का, लोकसभा का। केंद्रीय विधायिका का कार्यकाल 3 साल का होता था तब। अच्छा ये बताइए 5 साल का है, अब प्रेसिडेंट सोच रहा है कि अरे यार कोरोना टाइम है, स्कूल तो बढ़ा ही दे रहे हैं, क्या ऐसा किया जा सकता है कि सरकार को भी अगले कुछ सालों के लिए बढ़ा दिया जाए, जब मन करेगा तब हटाएंगे। सबसे क्वेश्चन है, केंद्रीय विधायिका का कार्यकाल प्रेसिडेंट अगर कहे तो, प्रेसिडेंट अगर एग्री हो तो क्या बढ़ा सकता है? केंद्रीय विधायिका का कार्यकाल 3 साल का होता था, ठीक है, 3 साल का होता था, ठीक है। लेकिन अगर Okay, please mention the article, किस आर्टिकल के हिसाब से क्या एक साल के लिए बढ़ाया जाता है? ठीक है, लेकिन अगर viceroy, लेकिन अगर viceroy चाहे तो जब तक मन करे, जब तक मन करे विधायिका का कार्यकाल बढ़ा सकता था, बढ़ा सकता था। बोलिए, क्योंकि ये सब काफी संगीन मुद्दे हैं, आर्टिकल याद रखना पड़ेगा। ठीक है, whether the Lok Sabha can be extended for more than 5 years, बोलिए। हम्म, क्या अभी कभी कभी संविधान में हुआ है? हम्म, बोलिए, क्या कभी ऐसा संविधान में ये हुआ है कि कभी कार्यकाल को बढ़ाया गया हो? बाबू देखो, सीधी सी बात है, आर्टिकल 79 विधायिका लिख दिया सीधे सीधे। <laughs> देखो सीधी सी बात है, only during the proclamation of emergency, ध्यान दीजिएगा, सीधी सी बात, ऐसे केस में नहीं, only during the proclamation of emergency the, हाँ very good, proclamation of emergency क्या किया जा सकता है?
The term of the Lok Sabha can be extended for, for not more than 1 year, एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। फिफ्थ लोकसभा जो थी, फिफ्थ लोकसभा, फिफ्थ लोकसभा के द्वारा इसको एक बार बढ़ाया जा चुका है, ठीक है, एक बार नहीं दो बार बढ़ाया जा चुका है। फिफ्थ लोकसभा को दो बार एक्सटेंड करना पड़ा था। उसके लिए क्या है, तो कब आया था भैया? उन्नीस सौ 1976 में। इसका नाम क्या था? House of the people act. याद रख ले, ये लिख लो, house of the people, house of the people, और ब्रैकेट में लिखिए extension of duration, extension of duration. देखो यूपीएससी इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछती है, ठीक है। एक्सटेंशन ऑफ ड्यूरेशन एक्ट 1976, 1976, इसके द्वारा दो बार बढ़ाया जा चुका है। हालाँकि अभी मान लो कि बढ़ा दिया एक साल के लिए, इमरजेंसी है, 2021 में इमरजेंसी शुरू हुई थी, ठीक है, 21 में इमरजेंसी जनवरी के महीने में लग गई। मोदी जी ने कहा कि भाई जो है कोविंद साहब इमरजेंसी लगा दो। कोविंद साहब ने इमरजेंसी लगा दी 2021 में। अब जुलाई के महीने में जैसे 30 जुलाई 31 जुलाई हुई, इमरजेंसी हो गई खत्म, ठीक है, या छोड़ दो, मान लो कि ये शुरू हुई जुलाई के महीने में, 1 जुलाई को, 1 जुलाई को इमरजेंसी रामनाथ कोविंद ने शुरू की। अब 1 जुलाई को रामनाथ कोविंद ने शुरू की इमरजेंसी, नेशनल इमरजेंसी, बट 31 जुलाई को उन्होंने नेशनल इमरजेंसी खत्म कर दी। हालाँकि house of the people act 1976 की वजह से लोकसभा एक्सटेंडेड हो चुकी है एक साल के लिए। अब मुझे आप ये बताएँगे कि यह जो एक्सटेंशन है क्या 1 जुलाई 1922 तक, मतलब 2022 तक चलेगा या नहीं चलेगा? Very good, very good, article 352 है।
बोलो बाबू, बोलिए बोलिए बोलिए। 1 जुलाई 2021 को रामनाथ कोविंद ने देश में इमरजेंसी लगा दी और लोकसभा भी भंग होनी थी, लोकसभा भंग होनी थी 30 जून को ही, राइट, या 1 जुलाई को ही भंग होनी थी, उन्होंने एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया, 1 जुलाई 2022 तक के लिए एक्सटेंड कर दिया। अब 30 दिन के अंदर ही, 31 दिन के अंदर ही 31 जुलाई 2021 को ही वो खत्म हो गया। क्या वो एक्सटेंशन एक साल के लिए रहेगा? नहीं रहेगा। बोलो बाबू, बोलो बोलो। <laughs> ठीक है, मैं लिखता हूं तब तक बोलिएगा धीरे धीरे। इसका, इसका नाम लिख लो, इसका नाम है लोकसभा कार्यकाल का बढ़ाया जाना, कार्यकाल का बढ़ाना, बढ़ाया जाना, लोकसभा अधिनियम 1976। ये आर्टिकल 352 है। कौन नहीं समझा अक्षय? बहुत अच्छे से समझ गए हो। हमने कहा भाई 1 जुलाई 2021 को मोदी जी का कार्यकाल खत्म हो रहा था, 1 जुलाई को ही, लेकिन 1 जुलाई को अचानक से रामनाथ कोविंद कहते हैं कि देश में हम इमरजेंसी लगा रहे हैं, तो एक साल के लिए एक्सटेंशन इस आर्टिकल 352 के हिसाब से मिल गया, 352 के हिसाब से मिल गया। अब ये एक्सटेंशन 1 जुलाई 2022 तक है। अब आप मुझे बताइए कि अगर यह इमरजेंसी 31 जुलाई को ही खत्म हो जाए, 30 दिन में खत्म हो गई, क्या यह एक्सटेंशन 1 जुलाई 2022 तक रहेगा? नहीं रहेगा। कांति सिंह ने कह दिया रहेगा बिकॉज एक ईयर का एक्सटेंशन मिला है। अक्षिता ने कहा रहेगा। सालू कहेंगी कि होगा एक्सटेंशन। अक्षय कह रहे हैं आपका, आप क्या पूछे नहीं समझे, समझ गए हैं, ठीक है, मैं इतना क्लियर कट कह रहा हूं। अक्षय कह रहा है नेवर, नहीं रहेगा। कितने दिनों के लिए नहीं रहेगा? उसी दिन खत्म हो जाएगा। हाँ, नेशनल इमरजेंसी थर्टी फर्स्ट को ही खत्म हो गया, मैं ये कह रहा हूं, लेकिन एक्सटेंशन तो एक साल का मिल गया है। <laughs> ठीक है, ये यही सब प्रैक्टिस करना है, फिर नहीं रहेगा। Because president has power to revocation of emergency at any time. अच्छा, प्रेसिडेंट डजंट फील कि मैं, मैं नहीं चाहता हूं, रिवोक नहीं करना चाहता हूं। अरे इमरजेंसी रिवोक तो कर देगा बाबू, एक्सटेंशन का क्या करेगा? जो एक्सटेंशन एक साल का दे दिया है, एक्सटेंशन दे दिया है, इमरजेंसी तो जब मन करे तब रिवोक कर दे। जो लोकसभा का कार्यकाल एक बढ़ा दिया है उसका पावर का क्या है? हम्म, बिल्कुल, क्योंकि वो एक एक्सटेंशन एक्ट से आया है। मैं रिवोकेशन इमरजेंसी तो कर दे, आपके हाथ की है, एक्सटेंशन तो किसी कानून के माध्यम से आप दे रहे हैं, उसका क्या है बताइए। यहां पे viceroy की पावर हमने पूरी की पूरी लिख दी है। भाई ध्यान से सुन लो, ध्यान से सुन लो। ये house of the people extension of duration 1976 में ही कहा गया है कि अगर कोई एक्सटेंशन एक साल के लिए हो गया है, इमरजेंसी बीच में खत्म हो जाए, मैं बता रहा हूं, इमरजेंसी बीच में अगर ये खत्म हो जाए, ठीक है, बीच में खत्म हो जाए, तो उस दशा में, उस दशा में वो सिर्फ 6 महीने तक ही ऑपरेट करेगा। कितने दिन तक? हाँ, सिर्फ 6 महीने तक। यानी अगर 1 जुलाई को शुरू हुआ है तो 31 दिसंबर को यह एक्सटेंशन खत्म हो जाएगा, यानी लोकसभा उस दिन डिसॉल्व हो जाएगी। समझ रहे हैं आप लोग? ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड? हाँ, नहीं नहीं अक्षय, ये आपने लिखा है वो गलत है। एक्सटेंशन तब तक होगा जब तक इमरजेंसी है, ऐसा नहीं है। एक्स-, इमरजेंसी खत्म हो गई 31 जुलाई को, लेकिन अब ये होगा कब तक? जिस दिन से स्टार्ट हुआ था 6 महीने तक, 6 महीने तक, समझ रहे हैं? 6 महीने तक होगा, फॉर 6 मंथ्स ओनली। ठीक है, तो यहां पे viceroy की शक्तियों के साथ आज की क्लास खत्म करते हैं। बड़े आराम से इसको हम कल भी पढ़ेंगे, इसको हम कल भी पढ़ेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री के समय पे पढ़ेंगे, या आप कहो तो ज्योग्राफी के समय पे, एनी टाइम यू डिसाइड।
House period is ended and within 6 month election should be conducted. Because if emergency, आपने क्या लिखा, एक्सटेंशन तब तक होगा जब तक इमरजेंसी है, मतलब कि इमरजेंसी खत्म होती है 31 को। Because if emergency revoked the extension of house period is automatically ended, उसी दिन खत्म हो गया है, तो 6 महीने के अंदर इलेक्शन कंडक्ट करना है। हाउस तो उसी दिन, पहले भी 6 महीने के अंदर आपको करना ही था, लेकिन आप कह रहे हैं एक्सटेंशन तो उसी दिन खत्म हो गया। बोलिए, मॉडर्न हिस्ट्री के टाइम पे पढ़ना है, ज्योग्राफी के टाइम पे पढ़ना है, एज यू डिसाइड, क्योंकि मुझे लग रहा है कि इसको बहुत समझते हुए पढ़ना पड़ेगा, because it there are very intricacies in it. यहाँ से हम polity भी पढ़ रहे हैं, polity ही पढ़ रहे हैं, वैसे हम इवोल्यूशन पढ़ रहे हैं, बट इसको जानते हुए पढ़ रहे हैं, क्या-क्या कमियाँ हैं इसमें और क्या-क्या अच्छी चीज़ें जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आज मिलती हैं वो हैं। एवरीवन प्लीज से किस टाइम पे, एनीवन? ठीक है, जैसा होगा आप बता देना। क्या मॉडर्न हिस्ट्री के क्लास में? नहीं नहीं, आज मैंने बोला था, बट अभी, अ, वन पी एम हो रहा है, वन पी एम हो रहा है and we have not even reached 1/4, 1/4 भी नहीं, तो सुबह हो जाएगी, <laughs> राइट, सुबह हो जाएगी। चलो मॉडर्न हिस्ट्री के टाइम पे ही होगी क्लास, सभी लोग कह रहे हैं, तो we will have class for geography at 5, वही 5:30 या जितने भी टाइम पे हम लोग करते हैं, और ये क्लास हम लोग अर्ली करेंगे, लाइक एट, एट पे, 8 बजे से लेके थोड़ा लंबा क्लास करेंगे, मैराथन टाइप की कल, कल क्लास करेंगे। आज वैसे भी लेट शुरू किया है, ठीक है। तो पावर्स ऑफ viceroy जितना पढ़ाया है उतना जरूर पढ़ लेना है कल। थैंक्स एंड जय हिंद। We will have 2 classes tomorrow. एक क्लास होगी ज्योग्राफी की, दूसरी क्लास होगी हिस्ट्री, अ, polity की, काफी लंबी। थैंक्स एंड जय हिंद। Class of time fluctuate, fluctuate इसलिए हो रहा है बिकॉज आज कौन सी क्लास फ्लक्चुएट तो कोई नहीं हुई थी। चलिए, थैंक्स, थैंक्स, जय हिंद।